गुड मॉर्निंग चिल्डर्न एकसराइड 2.1 का हमने 5 और 6 कोशन कर लिए हैं यह हमारा फस्ट कोशन है फस्ट कोशन है हमारा, राइट दर नेक्स्ट थ्री नेच्टरल नमबर्स आफटर 10999 तो 10999 के नेक्स्ट थ्री नेच्रल नमबर्स कैसे लिखेंगे हम इसमें हम बन प्लस करेंगे, तब ही हमारा जो है next natural number आएगा, तो 10,999 में हमने बन प्लस किया, तो आया हमारे पास 11,000, इसी तरह से 11,000 में हमने बन प्लस किया, तो आया हमारे पास 11,101, ऐसे ही 11,101 में हमने बन प्लस किया, तो आया 11,102 तो यह इस तरह से हमारे यह आए हमारे next three natural numbers of 10,999 Second question है Write the three whole numbers occurring just before 10,000 and 1 मतलब कि 10,000 से 10,000 1 से पहले जो three whole numbers है उनको हमने लिखना है तो कैसे लिखेंगे the three whole numbers just before 10,000 1 तो 10,000 1 मैंसे हमने 1 माइनिस किया तो हमारे पास आया 10,000 फिर 10,000 मैंसे 1 माइनिस किया 9,999 999 मैंसे फिर बनिस किया तो हमारे पास आया 9,998 तो यह हमारे आए three whole numbers जो की 1,001 से पहले आएंगे तो 10,000 9,999 9,998 यह second question complete हुआ हमारा third question है हमारा which is the smallest whole number कि smallest, सबसे smallest whole number जो है वो क्या है तो 0 जो है सबसे smallest whole number है natural number जो है 1 से start होते हैं और जो whole number है वो 0 से start होते हैं तो जो हमारा 0 है वो next सबसे छोटा whole number है fourth question है हमारा how many whole numbers are there between 32 and 53 की 32 और 53 के बीच में कितने whole numbers हैं तो इसके दो तिकों से हम इसको कर सकते हैं तो फास्ट है हमारा whole numbers between 32 and 53 sorry 53 में से हमने 32 को माइनिस किया तो हमारे पास आया 30 sorry 21 और बन माइनिस किया बन क्यों क्योंकि हम कर रहे हैं 32 से हमने आगे का लेना है तो मतलब 33 तो इसमें से हमने 1 माइनिस किया तो हमारे पास आया 20 तो 32 और 53 के बीच में 20 whole numbers लाई करते हैं और इसको दूसरा तरिक्का है इसको आप 32 से हमने 53 तक बताया है तो 33 से हम counting लिखना स्टार्ट करेंगे 53 तक और फिर इनको count करेंगे तो हमारे पास आएगा 20 तो जैसा आपको जो ठीक लगेगा method उससे आपने इसको करना है और साथ मैं आपने 7 7 questions जो है इसमें आपके less than और greater than ही है तो यह आप लोगों ने खुद करना है और 8 जो है true false इसको rough copy में करने की कोशिश करनी है तेंक यू